उतर परदेश के मुरादाबाद में आज भारते किसान यूनियन के आहावान पर किसानों ने आंदोलन छेड़ दिया है जिसको लेकर पूरे परदेश में किसानों ने सरकार का विरोथ किया है किसानों ने गन्ने का समर्थन मुल्य बढ़ाने की मांग की है इस दोरान गुसाई किसानों ने नेशनल हाईवे 24 पर मूना पांडे थाना इलाके में जाम लगा कर हाईवे पर गन्ने की होली जलाई किसानों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और जो पैसा उनका शुगर मिलो पर बकाया है उसका भुकतान ब्याज सहीद करें अगर सरकार ने उनकी मांगे नहीं मानती है तो वो 21 दिसंबर से दूद सबजी गन्ना सहीद अपने सभी किशी उतपादों की विक्री बंद कर देगे और अनिशित काल की हरताल शुरी कर देंगे देखिए मुरादाबाद से सवदाता बाजी दली की रिपोर्ट और जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होंगी यह अंदोलन करम से है गन्ना बुक्तान हमारा ब्याज सहीद होना चीए पूर बढ़ती सरकार ने जो 2000 करोड लुपे का ब्याज मिल मालिकों का माफ कर दिया था बो उस ब्याज को मान्य हाई कोड के आदेशा नुसार किसानों को दिलाना चाहिए प्रदेश सरकार को एक तरफ केंदर सरकार कहती है कि किसानों की आए 2022 तक दुगनी करेंगे लेकिन किसान को यह समझ नहीं आ पा रहा है कि किसान की आए दुगनी किस प्रकार होगी कौन सा वे मंत्र है जिससे किसान किया दुग नी करेंगे वे लगतार तीन वर्ज बिल्कुल 21 दिसंबर को हमारा हल करांतिया अंदोलन की सुरुआत हो रही है जिसमें हर प्रदेश के सभी जिला मुख्यालियों पर किसान अपने किर्सी अंत्रों के साथ अंदोलन रत रहेंगे और ये चरणबद अंदोलन हमारे चलते रहेंगे आज कितने कामों के किसान साथ है आज यहां पूरे छेतर के पूरे ब्लोक के किसान यहां है चार जगे हमारा जो है जाम है मुरावबाद जिले में और यहां मुणना पांडे के लिए मैं कांट साया हूँ मैं तहसील परवारी हूँ मानने जिलाद्यक जी के आदे सानुसार मेरा नाम जितेंद्र विश्णोई है यह विए आदे गांडे की आदे कांट साया है जन्ने वान